जब हम CAA की बात करते हैं तो ये तो किसी की नागरिकता छीनता नहीं है, ये नागरिकता देने वाला कानून है। वहीं जब अ, ममता बनर्जी जो कि खुद बंगाल की CM है और वो महिलाओं के साथ ऐसी गलत चीज़ें होते हुए, दुष्कर्म होते हुए देखती हैं और उस पर चुप रहती है, तो ये सीधे सीधे साधता है कि टीएमसी, तृणमूल Congress और ममता सरकार का जो अल्टीमेट एम है वो भारत के टुकड़े करने का है। जैसा कि हम आए दिन सुनते आए हैं, ऐसे कई युवा हैं इस देश में और मुझे भी शर्म आती है ऐसे युवाओं को देखते हुए जो भारत के लिए नारे लगाते हैं, भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ये जो चीज़ आपके मन में डाली जा रही है, जो भ्रांतियाँ फैलाई जा रही है, इसके बारे में पहले आप पढ़िए, ये एग्जैक्टली CAA क्या है, उसके बाद इस पे डिसीजन लीजिए। मैं स्वरा भास्कर जी का बयान सुन रही थी कि हमारे पास आधार कार्ड नहीं है, बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है, तो हम क्या करेंगे। तो ऐसा कुछ भी नहीं है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के अंतर्गत।
बहुत अच्छा कदम है ये सरकार के द्वारा, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो हमारे माइनॉरिटी हैं, वो यह सुन रहे हैं कब से कि क्या भारत ही एक ऐसा देश बचा था जहाँ पे तुम लोग आ रहे थे, क्या यहीं पे जगह तुमको मिली है जो आए हो तुम लोग। तो एक ह्यूमैनिटी के नेचर से भी अगर देखें तो हमारा भारत उनको रख रहा है अपने। तो CAA में उनको ये रहेगा कि उनको जो दस्तावेजों के बीच फंसना पड़ रहा था बहुत समय तक, तो उनको इसकी अब आवश्यकता नहीं होगी।
लोकसभा चुनाव में युवा तो इस बार BJP के साथ ही हैं, क्योंकि उन्होंने देखा है कि भाजपा ही काम कर रही है। इतने सालों से Congress राज कर रही थी, तो उसमें उनको कुछ ऐसा नहीं समझ में आया। जिनका परिवार है अपने परिवार के बारे में सोचेंगे, इनका पूरा भारत ही परिवार है, तो ये अपने पूरे भारत बिल्कुल मानता हूँ, मैं Modi का ही परिवार हूँ।
आप भी मानते हो अपने आप को Modi का परिवार? कैसे? आप तो मध्य प्रदेश में रहते हैं, जबलपुर में, Modi रहने वाले गुजरात के, महसाना के।
बिल्कुल गुजरात के रहने वाले, लेकिन Modi जी सोच तो रहे हैं ना हम लोगों के लिए, तो हमारे परिवार ही हैं।
जब हम Modi के परिवार की बात करते हैं तो जो व्यक्ति स्वयं इस देश का बेटा है उसका परिवार कैसे नहीं हो सकता। तो Modi जी का, हम सभी Modi जी का परिवार हैं, क्योंकि वो युवाओं के लिए अच्छी नीति लाते हैं। चाहे हम स्टार्टअप India की बात करें, चाहे हम अभी बहुत सारी नीतियां जो नहीं आई हैं उनकी बात करें, मेक इन India की बात करें, और रोज़गार की बात करें, तो रोज़गार तो जिनका ये कहना है कि रोज़गार इस देश में नहीं है, मैं कहना चाहूँगी कि आप स्टार्टअप ट्राई करके देखिए, क्योंकि अभी हमारा एक नया पॉइंट ऑफ व्यू आया है कि हमें वर्कर्स नहीं चाहिए, हमें क्लर्क नहीं चाहिए। जो आइडियोलॉजी हमें दी गई है पुराने समय में ब्रिटिशर्स द्वारा, हमें वो लोग नहीं चाहिए, हमें इस देश के लिए अच्छे एंटरप्रेन्योर्स चाहिए। जब हम CAA की बात करते हैं तो ये तो किसी की नागरिकता छीनता नहीं है, ये नागरिकता देने वाला कानून है। वहीं जब अ, ममता बनर्जी जो कि खुद बंगाल की CM है और वो महिलाओं के साथ ऐसी गलत चीज़ें होते हुए, दुष्कर्म होते हुए देखती हैं और उस पर चुप रहती है, तो ये सीधे सीधे साधता है कि टीएमसी, तृणमूल Congress और ममता सरकार का जो अल्टीमेट एम है वो भारत के टुकड़े करने का है। जैसा कि हम आए दिन सुनते आए हैं, ऐसे कई युवा हैं इस देश में और मुझे भी शर्म आती है ऐसे युवाओं को देखते हुए जो भारत के लिए नारे लगाते हैं, भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह।
नमस्कार, The News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया।
तो जहां एक तरफ चुनाव की सुगबुगाहट तेज हो चुकी है, इसी बीच आपको बता दें देश में एक और महत्वपूर्ण कानून जो है वो लागू कर दिया गया है केंद्र सरकार की तरफ से। जी हाँ, CAA यानी कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट डाल, ये तमाम चीजें चल रही हैं। इसी बीच हमारा भी सर्वे लगातार जारी है। इस समय हम मौजूद हैं मध्य प्रदेश के महाकौशल क्षेत्र में और महाकौशल क्षेत्र का जो सबसे बड़ा यहाँ पर जिला है वो है जबलपुर। और जबलपुर में मैं मौजूद हूँ, युवाओं के बीच मौजूद हूँ। यहाँ का जो पीएसएम कैंपस है यहाँ पर हूँ और युवाओं से बात करूँगा CAA के बारे में भी, चुनाव के बारे में भी कि उनकी क्या राय है, उनको क्या लग रहा है ये भारत सरकार ने जो फैसला लिया है उस पर उनका क्या मत है। आइए बात करते हैं इनसे। जी, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम जानवी पंचवानी है।
अभी चर्चाओं में सबसे ज़्यादा एक विषय रहा वो रहा संदेश खाली का, और सब उस बारे में जानते हैं। ममता बनर्जी वहाँ की मुख्यमंत्री हैं, महिला मुख्यमंत्री हैं। वो महिलाएं चीखती रही, चिल्लाती रही, किसी ने उनकी बात नहीं सुनी, फिर वो केंद्र को उसमें आना पड़ा और तमाम चीज़ें हुई। संदेश खाली पर ममता बनर्जी चुप रहती हैं और CAA जैसे लागू होता है तो कहती हैं मैं मैं तो जान दे दूंगी अपनी, इसके लिए अधिकारों का हनन हो रहा है। तो ये ममता बनर्जी का चेहरा कैसे देखते हैं आप?
अ, मैं इस चीज़ के बारे में पहले भी एक बार बात कर चुकी हूँ कि जब हम CAA की बात करते हैं तो ये तो किसी की नागरिकता छीनता नहीं है, ये नागरिकता देने वाला कानून है। वहीं जब अ, ममता बनर्जी जो कि खुद बंगाल की CM है और वो महिलाओं के साथ ऐसी गलत चीज़ें होते हुए, दुष्कर्म होते हुए देखती हैं और उस पर चुप रहती है, तो ये सीधे सीधे साधता है कि टीएमसी, तृणमूल Congress और ममता सरकार का जो अल्टीमेट एम है वो भारत के टुकड़े करने का है। जैसा कि हम आए दिन सुनते आए हैं, ऐसे कई युवा हैं इस देश में और मुझे भी शर्म आती है ऐसे युवाओं को देखते हुए जो भारत के लिए नारे लगाते हैं, भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो ये हम सबकी तरफ से और पूरी युवा तरुणाई और युवा शक्ति की तरफ से ये अब उनके लिए चुनौती है, ये जो CAA सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आया है। और ममता सरकार के लिए, टीएमसी के लिए एक चुनौती है, क्योंकि ऐसे लोग जिनकी मानसिकता खराब है, जो इस देश को तोड़ना चाहते हैं, आज एक ऐसा एक्ट आया है जो इस देश को जोड़ रहा है, जो अल्पसंख्यकों को जगह दे रहा है, जो रहने के लिए घर दे रहा है, जो माइनॉरिटीज़ का घर है, जो माइनॉरिटीज़ के लिए नई चीज़ें, नई अपॉर्चुनिटी खड़ा कर रहा है। तो CAA के मैं पूर्णतः साथ हूँ। साथ ही मैं ममता सरकार की तो अब क्या ही बात की जाए, चाहे संदेश खली का विषय देखें या बंगाल में हो रही महिला तस्करी का विषय देखें, ममता सरकार के बारे में कुछ कह, कहा जाना स्वयं में टीएमसी की बात जब करते हैं तो वो शर्मसार करता है इंसानियत को।
जानवी जी, ये बताइए सबसे पहले तो CAA यानी कि जो नागरिकता दी जा रही है, जो वहाँ से पीड़ित आते हैं, वो चाहे किसी भी अल्पसंख्यक किसी भी उससे आए, कैसे देखते हैं सरकार के इस फैसले को?
अ, जैसा कि हम सब जानते हैं, जब अल्पसंख्यकों की बात की गई तो CAA के अंतर्गत वो अल्पसंख्यक, वो माइनॉरिटीज़ भारत में आते हैं, उनको सिटीजनशिप देने की बात की गई, परंतु ऐसे कुछ लोग भ्रांतियां फैला रहे हैं। हम देख रहे हैं कि आए दिन मैं सुन रही हूँ News में कि ये आएंगे तो इनको रोज़गार कैसे दिया जाएगा, इस तरीके की भ्रांतियाँ और आधे लोगों का तो ऐसा भी सोचना है कि इससे किसी की नागरिकता रद्द कर दी जाएगी। तो पहले मैं आपको एज ए युवा बता दूं, क्योंकि मैंने इस चीज़ के बारे में पढ़ा है कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के अंतर्गत किसी की भी सिटीजनशिप खारिज नहीं की जा रही है। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट का सीधा सीधा ये मतलब है कि जो लोग माइनॉरिटीज़ है, बांग्लादेश, अफगानिस्तान जैसी जगहों से आते हैं, माइनॉरिटीज़ हैं, वहाँ के जो भारत में आए हैं, उनको हम नागरिकता दे रहे हैं।
उसके अलावा अभी जैसे आपने बात की जो भ्रांतियां फैलाने का प्रयास किया जा रहा है, क्या कहेंगे क्यों ये भ्रांतियां फैलाई जा रही हैं, क्यों ये भ्रम जो है वो लोगों में पैदा किया जा रहा है?
देखिए, जैसा हम जानते हैं अ, हर देश में हर तरीके के लोग होते हैं, अपनी मानसिकता होती है, किसी की सही होती है, किसी की गलत होती है। पर मैं क्योंकि खुद एक युवा हूँ तो मैं सभी युवाओं से इतना कहना चाहूँगी कि ये जो चीज़ आपके मन में डाली जा रही है, जो भ्रांतियाँ फैलाई जा रही है, इसके बारे में पहले आप पढ़िए, ये एग्जैक्टली CAA क्या है, उसके बाद इस पे डिसीजन लीजिए। मैं स्वरा भास्कर जी का बयान सुन रही थी कि हमारे पास आधार कार्ड नहीं है, बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है, तो हम क्या करेंगे। तो ऐसा कुछ भी नहीं है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के अंतर्गत। तो जो लोग भी इसके बारे में गलत फहमियाँ पढ़ा रहे हैं, बोल रहे हैं, गलत बातें बोल रहे हैं, पहले तो स्वयं उनको इस चीज़ पे स्टडी करने की आवश्यकता है, क्योंकि ऐसे कुछ भी बोल देना समाज के लिए भी बहुत खतरनाक है, युवा के लिए भी बहुत खतरनाक।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात इन्होंने रखी। फिर इनके पास लौटूंगा, और भी महिलाएं हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ पर, उनसे बात करूंगा। जी, आपका क्या नाम हो? आगे आ जाइए, क्या नाम हुआ आपका?
आंचल मिश्रा।
आंचल मिश्रा जी, आप कैसे देखते हैं सरकार का एक कदम? 2019 में ही इसको संसद में पारित कर लिया गया था और उसके बाद हमने देखा कैसे वो शाहीन बाग वाला प्रकरण हुआ, रोड वहां ब्लॉक किए गए, लेकिन अब इसको लागू कर दिया गया देश में। अभी भी कुछ विपक्षी दल हैं वो इसका विरोध कर रहे हैं और भ्रम फैलाने का प्रयास कर रहे हैं लोगों के बीच।
बहुत अच्छा कदम है ये सरकार के द्वारा, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो हमारे माइनॉरिटी हैं, वो यह सुन रहे हैं कब से कि क्या भारत ही एक ऐसा देश बचा था जहाँ पे तुम लोग आ रहे थे, क्या यहीं पे जगह तुमको मिली है जो आए हो तुम लोग। तो एक ह्यूमैनिटी के नेचर से भी अगर देखें तो हमारा भारत उनको रख रहा है अपने। तो CAA में उनको ये रहेगा कि उनको जो दस्तावेजों के बीच फंसना पड़ रहा था बहुत समय तक, तो उनको इसकी अब आवश्यकता नहीं होगी, वो हमारे भारत के नागरिक रहेंगे। अच्छे नज़रिए से देखना चाहिए, पॉजिटिविटी से देखना चाहिए, तो इंसानियत के नाते बहुत अच्छा कदम है।
क्योंकि हम लगातार वो विजुअल्स देखते हैं, खासतौर पर पाकिस्तान में किस तरीके से वहां पर हिंदू महिलाओं के साथ कोई उनको राइट्स नहीं जो है इतने मिलते, उत्पीड़न उनके साथ वहां के लो, कुछ लोगों की तरफ से किया जाता है।
हमारे भारत में इसीलिए तो उनको कंफर्ट जोन मिल रहा है, उनको एक अच्छा चीज़ मिल रहा है, हमारे यहाँ अच्छा कल्चर मिल रहा है, इसीलिए वो आना चाहते हैं। तो हम क्यों ना इंसानियत के नाते उनको अपने यहाँ रखें। तो ये बहुत अच्छा कदम है और मैं इसमें सहमत हूँ।
तो देखिए, युवाओं से लगातार हम चर्चा करें। आपका क्या नाम हुआ?
आर्या।
आप कैसे देखते हैं ये जो सरकार का कदम और विपक्ष की जो भूमिका इस समय आपको क्या नजर में आ रही है?
जो हमारा सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है, वो जो हमारा पुराना सिटीजनशिप एक्ट था उसमें कोई चेंजेस नहीं लाया गया है, हमने उसमें एड ऑन किया गया है। जो लोग कह रहे हैं इसमें ये बात आती है कि हमें क्या नहीं मिलेगी सिटीजनशिप या हमारी छीन ली जाएगी, तो हम जब हम पुराना सिटीजनशिप एक्ट देखते हैं तो उसमें प्रोसेस थी चार पांच तरीके की। उस प्रोसेस से जो नेचुरली है या फिर जो अ, कुछ साल हो गए उनको रहते हुए, उन या फिर कोई महिला शादी होकर यहाँ पर आती है उनको सिटीजनशिप मिलती है, तो वो चेंजेस नहीं हुए। दूसरा, हम बात करते हैं हमारे भारत में वसुधैव कुटुंबकम की बात करते हैं, अतिथि देवो भव की बात करते हैं। जिस देश में अतिथि देवो भव, तो हमारी जो माइनॉरिटीज़ थी, हम जो प- पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, अफगानिस्तान में रह रही थी महिलाएं, वो महिलाओं के लिए एक बहुत अच्छा ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है। हम क्या, आपने भी ये सवाल पूछा कि भ्रांतियाँ, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसा चाहते हैं कि भारत में शरण ना ले, बाकी उनके लोग आकर यहाँ पर शरण ले, ये चाहते हैं, जिसके कारण माइनॉरिटीज़ को हम जो दे रहे हैं सिटीजनशिप वो नहीं चाहते, इसके कारण वो भ्रांतियाँ फैला रहे हैं।
आपका क्या नाम है?
मेरा नाम ऐश्वर सोनकर है।
ऐश्वर्या जी, ममता बनर्जी का जिक्र उन्होंने कर दिया, एक और इस देश में नेता है या फिर कहूँ तो एक और मुख्यमंत्री हैं arvind kejriwal, जो उनकी पार्टी कहती है उनको कि इनसे पढ़ा लिखा तो आज तक कोई मुख्यमंत्री नहीं हुआ। लेकिन अभी मैं उनकी जितनी स्टेटमेंट्स देख रहा हूँ वो सबसे ज्यादा भ्रम तो मुझे लग रहा है वो लोगों के बीच में रख रहे हैं कि ये बॉर्डर खुल जाएंगे, लोग वहां से आने लगेंगे, कहाँ रखेंगे आप इतने करोड़ लोगों को, रोजगार कहाँ देंगे, यहाँ का युवा तो दर बदर घूम रहा है, उसके पास नौकरी नहीं है, बेरोजगार। आप खुद एक युवा हैं, आप क्या रिप्लाई देंगे arvind kejriwal को?
देखिए, सबसे पहले तो मैं CAA का स्वागत करता हूँ और माननीय गृह मंत्री Amit Shah जी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ एज अ युवा कि देश में सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट लागू किया गया। मैं विपक्षी दल को ये कहना चाहूँगा कि आप उस नज़रिए से नहीं देखिए कि आप विपक्ष के आएंगे, आप देखिए कि देश की तरक्की के लिए और देश के भले के लिए क्या उचित हैगा। ये कानून देश के लिए काफ़ी अच्छा हैगा, देश में कई बड़े बदलाव लाया जाएगा।
तो ये अ, क्या लग रहा है, ये क्यों अ, रोहिंग्या की जब बात आती है तो उसमें उन्हीं के अमानतुल्लाह खान जो हैं उनका नाम आता है कि संरक्षण दे रहे हैं Delhi में रोहिंग्या, उनके राइट्स की बात करते हैं, लेकिन जब वहां से आने वाले हिंदू हों, सिख, पारसी, जैन, उनके लिए क्यों इतना इनके, ये तो कह रहे हैं वो आकर के अपराध बढ़ा देंगे यहाँ पर।
देखिए, ये जो एक्ट हैगा, ये जो माइनॉरिटीज़ हैंगे उनके लिए हैगा कि उनकी नागरिक नागरिकता दी जाएगी और किसी की नागरिकता छीनी नहीं जाएगी। और जैसा कि अन्य विचारधारा के लोग हैंगे, देश में भ्रम भ्रम फैला रहे हैंगे, तो उनको मैं ये बोलना चाहूँगा कि ये जो देश में बाहरी लोग हैंगे उनको सिटीजनशिप प्रोवाइड करेगी
जी, आपका क्या नाम हुआ?
सार्थक कोरी।
सार्थक जी, CAA पर तो हमने चर्चा की, लेकिन चूंकि अभी चुनाव भी आ रहा है, चुनाव बहुत नजदीक है और एक युवा भी आप हैं, अभी जैसे Congress इसको लेकर कह रही है कि चुनाव के लिए किया जा रहा है, चुनाव सर पर है, वोट बैंक की राजनीति, आपको क्या लग रहा है यहाँ पर, क्या वाकई चुनाव के लिए किया जा रहा है या फिर कुछ और कारण है?
ए, मेरा ये कहना है कि CAA तो पहले से ही प्रस्तावित था और अभी लागू भी हो गया है, उसका तो मैं अभिनंदन करता हूँ गृह मंत्री जी द्वारा। और जैसा कि राजनीतिक विपक्षी दल ये भ्रम फैला रहे हैं कि ये इनकी नागरिकता छीनी जाएगी, ऐसी भ्रम फैलाना गलत बात है। नागरिकता दी जाएगी और जो शरणार्थी है उनको भी भारत में नागरिकता दी जाएगी। और जैसा कि Modi जी का नारा है, Modi जी की गारंटी है, इस हिसाब से चुनाव लड़ा जा रहा है और देश की अर्थव्यवस्था भी अच्छी है और युवाओं को भी मौका मिल रहा है रोज़गार का। हाँ, वो युवा गलत है जो योग्य नहीं है नौकरियों के, जैसे युवा भ्रम फैलाते कि रोज़गार नहीं है भारत में, तो ये गलत,
युवाओं से ज्यादा तो Rahul Gandhi आजकल, वो तो मध्य प्रदेश भी आए थे, उन्होंने क्या कर करके कि आप बताइए आपकी जाति क्या है, इस जाति वाले को क्यों नहीं मिली नौकरी, आजकल तो पत्रकारों की भी जाति पूछ रहे हो।
ये चुनावी ढकोसले हैं। Rahul Gandhi जी मध्य प्रदेश में आते हैं और सबसे पहले पिछड़े वर्ग में जाके किसी की गरीब की जा पहली बार खटिया में जाके फाइव स्टार खाने का खाना खाते हैं। किसी की भी आप देख लीजिए चुनाव में, विधानसभा चुनाव हो या लोकसभा चुनाव। और Rahul Gandhi गांव-गांव जाके ये भ्रम फैलाते हैं कि युवाओं को रोज़गार नहीं मिल रहा है, रोज़गार ये नहीं मिल रहा है। Modi जी ने अपना आत्मनिर्भर भारत की बात करी है, बिजनेस की बात करी है, अपना रोज़गार बढ़ाने को कहा है। तो ज़रूरी नहीं है कि नौकरी ही एक हल हो, आप आत्मनिर्भर अपना कार्य भी कर सकते हैं और जो योग्य युवा है वो नौकरी की तरफ भी जा सकते हैं।
जी, थोड़ा आगे आ जाइए, गाड़ी से निकल जी अच्छा जी, आप आइए, आपका आपका क्या नाम हुआ?
मेरा नाम अरिन पांडे है।
अच्छा, अरिन पांडे जी, यहीं के रहने वाले जबलपुर के?
नहीं, मैं सिंगरौली का हूँ, जबलपुर में यहीं P S P S M college में पढ़ता हूँ।
अच्छा, पीएसएम कॉलेज में पढ़ते हैं। तो आपका क्या रुझान है अभी चुनाव में, युवा किसके साथ हैं इस बार लोकसभा चुनाव में?
लोकसभा चुनाव में युवा तो इस बार BJP के साथ ही हैं, क्योंकि उन्होंने देखा है कि भाजपा ही काम कर रही है। इतने सालों से Congress राज कर रही थी, तो उसमें उनको कुछ ऐसा नहीं समझ में आया। और Modi जी की एक लहर तो चली रही है। Modi जी ने बहुत अच्छे अच्छे काम किए, जैसे अभी CAA चालू किए, श्री राम जन्म मंदिर जी का वो हुआ, तो ऐसे बहुत से काम हैं जो उनके वजह से युवा इस टाइम पे Modi जी के तरफ हैं।
अच्छा, एक आखिरी कमेंट फिर चर्चा समाप्त करेंगे। 2014 का चुनाव हुआ तो कहा गया कि चाय वाला कैसे प्रधानमंत्री बन सकता है। 2019 का चुनाव हुआ तो कहा गया कि चौकीदार चोर है, वो फिर Rahul Gandhi ने वो राफेल वाले मुद्दे पर माफी भी मांगी सुप्रीम कोर्ट में। अब एक ही चीज चल रही है, पास में बिहार है, लालू यादव ने वहां से हुंकार भरी कि Modi का परिवार नहीं है, Modi की संतान नहीं है। जब इनका परिवार नहीं है, संतान नहीं है, तो ये क्या जानते हैं, क्या चलाएंगे ये देश को?
तो यही तो है, जिनका परिवार है वो अपने परिवार के बारे में सोचेंगे, इनका पूरा भारत ही परिवार है, तो ये अपने पूरे भारत बिल्कुल मानता हूँ, मैं Modi का ही परिवार हूँ।
आप भी मानते हो अपने आप को Modi का परिवार?
कैसे? आप तो मध्य प्रदेश में रहते हैं, जबलपुर में, Modi रहने वाले गुजरात के, महसाना के,
बिल्कुल गुजरात के रहने वाले, लेकिन Modi जी सोच तो रहे हैं ना हम लोगों के लिए, तो हमारे परिवार ही हैं।
परिवार ही मानते हैं। तो इस बार क्या चुनाव यहाँ से जीत रहे हैं? मध्य प्रदेश में है डंका इस बार
मध्य प्रदेश नहीं, पूरे भारत से Modi जी चुनाव जीत रहे हैं।
जीत रहे हैं भारत से?
उनतीस की उनतीस सीटें, पिछली बार अट्ठाईस आई थी, इस बार उनतीस की उनतीस सीटें आई।
उनतीस की उनतीस, तो छिंदवाड़ा भी छीनने का पूरा वो है।
वो तो है ही, क्योंकि उनको भी तो बेचारों को देखना है ना, छिंदवाड़ा को थोड़ी अलग कर सकते हैं, उनको भी तो अब लाना पड़ेगा अपने साथ।
हम्म हाँ, नकुलनाथ खड़े हैं मैदान में।
नकुल नाथ जी इस बार हारने वाले हैं। अभी तो उनका चल भी रहा था भाजपा में आने का, लेकिन अब जो भी बात हो भाजपा में नहीं आए।
हाँ,
अब भाजपा एक्सेप्ट नहीं की या फिर जो भी अंदर की रीजन रही हो।
वो अंदर का हमें तो रीजन ये सोर्सेज के मुताबिक पता लगता है 84 का जो जुड़ा हुआ है कमलनाथ के साथ। तो आपको भी लग रहा है इस बार यहाँ उन्होंने तो उनतीस की उनतीस दे दी।
बिल्कुल, जिस तरीके की सिचुएशन है और जिस तरीके का काम भाजपा युवा शक्ति के लिए कर रही है, देश के लिए कर रही है, और जब हम Modi के परिवार की बात करते हैं तो जो व्यक्ति स्वयं इस देश का बेटा है उसका परिवार कैसे नहीं हो सकता। तो Modi जी का, हम सभी Modi जी का परिवार हैं, क्योंकि वो युवाओं के लिए अच्छी नीति लाते हैं। चाहे हम स्टार्टअप India की बात करें, चाहे हम अभी बहुत सारी नीतियां जो नहीं आई हैं उनकी बात करें, मेक इन India की बात करें, रोज़गार की बात करें, तो रोज़गार तो जिनका ये कहना है कि रोज़गार इस देश में नहीं है, मैं कहना चाहूँगी कि आप स्टार्टअप ट्राई करके देखिए, क्योंकि अभी हमारा एक नया पॉइंट ऑफ व्यू आया है कि हमें वर्कर्स नहीं चाहिए, हमें क्लर्क नहीं चाहिए। जो आइडियोलॉजी हमें दी गई है पुराने समय में ब्रिटिशर्स द्वारा, हमें वो लोग नहीं चाहिए, हमें इस देश के लिए अच्छे एंटरप्रेन्योर्स चाहिए।
जी, आप भी समर्थन करते हैं इनकी बात?
मैं बिल्कुल इन सभी का समर्थन करता हूँ। जो पिछले बीते दस सालों में वर्तमान सरकार ने कार्य किया है वो सराहनीय है और जो युवाओं के भविष्य को देखते हुए जैसे कि देश में एनईपी सबसे पहले लागू करने वाला मध्य प्रदेश पहला राज्य रहा है।
बिल्कुल हाँ, न्यू एजुकेशन पॉलिसी सबसे पहले मध्य प्रदेश में लागू की।
इस न्यू एजुकेशन पॉलिसी।
मेडिकल की पढ़ाई हिंदी में, मेडिकल की पढ़ाई सबसे पहले मध्य प्रदेश में हिंदी में हमारे मध्य प्रदेश में ही चालू हुई।
हम्म, जी
और भी आप जैसे एक सोच देख लें, विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस, जैसे कोई भी यूथ होता है, कोई भी आइडल एक लेता है, जैसे यूपीएससी किसी को क्लियर करना है तो एक सिलेबस दे दिया जाता है, वैसे भी हमें एक दो हज़ार सैंतालीस का टारगेट दे दिया जाए कि युवा अपने भारत को वैसा बनाए दो हज़ार सैंतालीस तक जैसी उसकी सोच है। जैसे पिछले में जैसे सभी कमियां निकालते हैं, अभी हमारे यहाँ और अच्छा मेडिकल होना चाहिए और अच्छा कॉलेज होना चाहिए, तो Modi जी ने हमें एक फील्ड दिया है, एक लक्ष्य दिया है। अब हम सबको उसमें अपनी अपनी सोच डालकर अपने सोच का भारत दो हज़ार सैंतालीस तक बनाना है।
जी, तो ये आपने सुना यहाँ जबलपुर, आप कुछ ऐड करना चाह रहे हैं? जबलपुर में हम मौजूद हैं और पीएसएम कैंपस में इस समय हम हैं और युवाओं से चर्चा करना इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि युवा जो है वो देश का भविष्य है, यही जो है देश की दशा और दिशा को तय करने वाले हैं आने वाले समय में। और इस समय भारत की अगर बात की जाए तो दुनिया का सबसे बड़ा युवाओं का देश है और युवा जिसके साथ हैं यकीनन सरकार वही बनाएंगे। तो 24 चुनाव को लेकर भी आपने चर्चा सुनी और साथ ही साथ CAA को लेकर के जो भी इस समय चीज़ें देश भर में चल रही है उसको लेकर भी आपने युवाओं का पक्ष सुना। अब आपकी जो भी राय हो इस पूरी चर्चा से आप ज़रूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें और लगातार हमारी चुनावी कवरेज जो है 2024 लोकसभा चुनाव की वो निरंतर जारी है।